Hello friends, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम कौन सी ऐसी सेटिंग्स करके अपने dslr में से एक परफेक्ट Sharp picture को क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जिनकी मदद से आप एक अच्छी और बढ़िया Sharp picture को क्लिक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं अपनी पहली टिप की ओर। सबसे पहले हम अपने dslr को ऑन कर लेते हैं। तो सबसे पहली जो टिप्स है वो ये है कि आपको जो अपना फोकस पॉइंट है उसको अच्छे से सेट कर लेना है। जैसे कि आपको पता है यहाँ से आपको मैनुअल फोकस करना आना चाहिए। आपको यहाँ से इसे सभी पॉइंट पर सिलेक्ट कभी नहीं करना है, आपको इनमें से उसी पर सिलेक्ट करना है जिस पर आपका जो सामने आप देख सकते हैं जिस पर मैं फोकस करने वाला हूँ उस पर फोकस हो जाए। तो आपको करना क्या है, आपको इसको बहुत ही सीरियसली लेना है और आपको सभी पॉइंट कभी भी सिलेक्ट नहीं करने हैं। आपको सिर्फ उसी पॉइंट को सिलेक्ट करना है जिस पर आपका जो सब्जेक्ट हो और आप उसे अच्छे से पिक्चर को क्लिक कर सकें। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको यहाँ से इसे सेट कर लेना है। जैसे मैंने इसे यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया है, तो यहाँ पर मैंने इसे सेलेक्ट कर दिया अभी। तो अभी मैं इसे अपना लाइव शॉट में लगा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो सामने की ओर सब्जेक्ट है उस पर मैंने यहाँ पर ये सेंटर में फोकस को मैंने सेट किया है। आपको सिंपली ऐसे ही सेट करना है इसे, और इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर एक शॉर्ट क्लिक कर लेना है। तो इससे होगा क्या, आपकी जो पिक्चर है वो बिल्कुल शार्प आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी जो पिक्चर है वो बिल्कुल शार्प आएगी। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब भी आप यहाँ से अपना फोकस पॉइंट सेट कर रहे हैं तो आपको उसी पर सेट करना है। जैसे बाई चांस आपका जो फेस है आँखों पर आप सेट कर सकते हैं, तो आपका जो फोकस है वो आँखों पर बिल्कुल क्लियर आएगा और आपकी जो पिक्चर का बैकग्राउंड है वो ब्लर होगा और पिक्चर की क्वालिटी भी अच्छी आएगी और शार्प आएगी। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी सेकंड टिप्स की ओर। तो हमारी जो सेकंड टिप है वो है हमारी शटर स्पीड। तो आप जैसे कि आप जान सकते हैं, आप यहाँ से इसे शटर स्पीड को आप इसे सेट कर सकते हैं। तो अगर ये हमारा डिपेंड करता है कि हमारे लेंस की जो फोकल लेंथ है उसको हमने कितने पर रखा हुआ है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने जो अपने लेंस की फोकल लेंथ है उसको मैंने 55 पर रखा हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने 55 पर इसे रखा हुआ है, तो अभी मुझे करना क्या है, अभी जो मेरी यहाँ पर शटर स्पीड है इसको मुझे इससे दुगना करना होगा, यानी कि 55 से ज़्यादा करना होगा, 55।
तो जैसे कि यहाँ पर हमारा ये दुगना हो चुका है, यहाँ पर एक हंड्रेड आ रहा है जो कि हमारा उसके जो दुगना है उससे कम है, तो मुझे उसे डबल करना है तो यहाँ पर मैं वन ट्वेंटी फाइव रख लेता हूँ। तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, आप जब भी यहाँ से अपना जो फोकल लेंथ है उसे सेट करेंगे तो उसके हिसाब से ही आपको अपनी जो शटर स्पीड है उसको डबल रख कर चलना है, तो आपकी जो पिक्चर में शार्पनेस है वो अलग ही दिखाई देगी। तो अगर आप एक बिगिनर हैं और आपको इसमें थोड़ी परेशानी आ रही है, या फिर सबसे ज़्यादा इसमें जो परेशानी आती है वो ये आती है कि इससे हमारा जो, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है यहाँ पर हमारी जो लाइट है वो परफेक्ट नहीं आ पाती है। तो आपको करना क्या है, जहाँ तो आपको कोई यहाँ पर लाइट लगानी होगी, अगर आप आउटडोर फ़ोटोग्राफी कर रहे हैं तो तो आपकी पिक्चर काफ़ी अच्छी क्लिक हो जाएगी। अगर आप इसे सेट नहीं करना चाहते तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ आप इस डायलर में देख सकते हैं, आपको इसमें से सिंपली आपका जो शटर प्रायोरिटी है उसे लगा देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा शटर प्रायोरिटी उसे मैंने ऑन कर दिया है। और जैसे ही आप यहाँ पर अपनी जो शटर प्रायोरिटी है उसे ऑन कर देंगे, उसके बाद आपको सिंपली आपको यहाँ से अपनी जो पिक्चर है उसे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी जो पिक्चर है वो यहाँ पर बिल्कुल क्लियर आ चुकी है और शार्पनेस भी काफ़ी ज़्यादा है। तो ऐसे आप अपनी जो शटर स्पीड की मदद से एक Sharp picture को और बढ़िया पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा हमें जो परेशानी आती है शटर स्पीड के मामले में, तो जैसे कि आप जानते हैं कि हम जब भी मैनुअल में यहाँ पर अपनी पिक्चर है जो क्लिक करेंगे, जैसे मैं इसे मैनुअल पर लगा देता हूँ, तो इससे हमारी जो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसे जैसे कम मैं और ज़्यादा करता हूँ तो हमारी जो यहाँ पर लाइट है वो हमारी डिस्प्ले में कम और ज़्यादा हो रही है। तो ये हमारी जो एक परेशानी आ सकती है इस मामले में। तो आपको इसे सिंपली सोल्व करने के लिए आपको इसे सिंपली यहाँ पर जो आपका शटर प्रायोरिटी है उस पर लगा देना है अगर आप एक बिगनर हैं तो। तो आपकी जो पिक्चर है वो एक बढ़िया क्वालिटी में आ जाएगी और शार्प भी आएगी। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी थर्ड टिप की ओर, जो हमारी है Aperture setting. तो जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले मैं इसे मैनुअल में कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमारी जो अपर्चर है उसको हमें सेट करना होगा। जैसे ये हमारी अपर्चर है, आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग अपर्चर आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो जितना हमारा जो कम अपर्चर होगा, हमारी जो पिक्चर है वो हमारी उतनी ही शार्प कम आएगी। तो जितना भी हम इसको बढ़ाएंगे, जैसे मैं इसे ज़्यादा कर देता हूँ, एट पर रख देता हूँ, तो हमारी जो शार्पनेस है वो उतनी ही ज़्यादा हो जाती है और अपनी जो ब्लर है वो थोड़ी कम हो जाएगी। लेकिन आप अगर blurry picture click करना चाहते हैं तो आपको जो इस अपर्चर को उतना ही कम करना होगा। तो सिंपली मैं अभी Sharp picture click करना चाहता हूँ तो मैं इसे मैं एट या सेवन पर रख सकता हूँ। तो इस इतने पर आप उसे रख लें और उसके बाद एक अच्छी बढ़िया पिक्चर आप क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको मैं दिखा देता हूँ।
ये आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो पिक्चर है वो बिल्कुल बढ़िया क्वालिटी में आ रही है और परफेक्ट आ रही है और शार्प भी आ रही है। तो ये हमारी थी सेटिंग अपर्चर की। इसके बाद हम चलते हैं अपने आईएसओ की ओर। तो जैसे कि आप जानते हैं कि हम जैसे जैसे अपना जो आईएसओ है उसको हम जैसे जैसे बढ़ाएंगे तो हमारी जो पिक्चर है उसमें हमारी जो शार्पनेस है वो कम होती जाएगी। तो जैसे ही हम इसे कम करते जाएंगे तो हमारी जो शार्पनेस है वो ज़्यादा होती जाएगी। तो आपको इसे ज़्यादा से ज़्यादा कम ही रखना है, आपको इसे हंड्रेड टू हंड्रेड में ही रखना है ताकि आपकी जो पिक्चर है वो पूरी शार्प आ सके। और आप इसे ऑटो पर रखेंगे तो कैमरा है जो वो आपका ऑटोमेटिकली इसे एडजस्ट कर लेगा। तो आप इसे हंड्रेड और टू हंड्रेड के बीच में रख सकते हैं। तो इसके अलावा अभी जो बात आती है वो हमारी है स्टेबिलिटी की। तो सबसे पहले हमें जो अपने हाथों की स्टेबिलिटी है उसे बनाए रखना होगा ताकि हमारी जो पिक्चर है वो बिल्कुल एकदम शार्प आए और उसमें कोई भी हलचल ना हो। अगर हम थोड़ा सा भी इसमें हलचल करेंगे तो हमारी जो पिक्चर है वो अच्छे से नहीं आ पाएगी और हमारी जो पिक्चर है वो हमारी शार्प नहीं आ पाएगी। तो आपको ये सभी ध्यान रखना है। सबसे पहले मैं आपको बताया था कि शटर स्पीड को आपको जो ऐसे अच्छे से कंट्रोल करना है। जैसे आपकी यहाँ पर जितनी 55 है तो आपको जो अपनी शटर स्पीड है उसको आपको दुगना रखना है 125। इसके बाद मैंने आपको बताया कि Aperture setting, आपको Aperture को सेट करना है। अगर आप Aperture को ज़्यादा करेंगे तो आपकी जो पिक्चर है वो शार्प आएगी। अगर आप इसे कम करेंगे तो आपका जो ब्लर है वो ज़्यादा होगा लेकिन शार्पनेस कम होगी। उसके बाद मैंने आपको बताया कि फोकस पॉइंट, तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो भी फोकस पॉइंट है इस पर आप सेट कर सकते हैं अपने फोकस को। इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा आइज़ पर रखें। अगर आप किसी पर्सन की पिक्चर को क्लिक कर रहे हैं तो आपकी जो पिक्चर है वो परफेक्ट आएगी और शार्पनेस आएगी। इसके अलावा मैंने बात की यहाँ पर आईएसओ की, तो जैसे कि यहाँ पर आईएसओ है, इसको आप जितना ज़्यादा करेंगे उतनी आपकी जो पिक्चर में शार्पनेस है वो कम होती जाएगी और जितना आप इसे कम रखेंगे उतनी आपकी पिक्चर है जो शार्प आएगी। इसके बाद हमारी बात है स्टेबिलिटी की, ताकि हम इस अपने कैमरे को इतने अच्छे से पकड़ें कि हमारे जो हाथ हों वो स्टेबल हों और हमारी पिक्चर है जो वो भी अच्छे से क्लिक हो सके। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मैंने जो भी ये टिप्स बताई एक अच्छी शार्पनेस पिक्चर क्लिक करने के लिए वो आपको पसंद आई होंगी और आप इसको यूज़ कर कर देखेंगे और आपके ये बहुत काम आएंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।